नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Lakshadweep Vs Maldives. ये विषय अभी चर्चा का क्यों बना हुआ है, क्योंकि आपको पता है कि प्रधानमंत्री Modi जी जो हैं वो Lakshadweep गए और वहां पर उन्होंने टूरिज्म को प्रमोट किया। और जैसे ही टूरिज्म को प्रमोट किया, देखिए यहाँ पर Modi जी ने किसी भी देश का नाम नहीं लिया था कि आप उस देश को वहाँ पर टूरिज्म क्यों जा रहा है, यहाँ पर Lakshadweep में क्यों नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं। उन्होंने बस Lakshadweep में जाकर वहां पर टूरिज्म को प्रमोट करने की बात की और कहा कि यहाँ पर भी लोगों को आना चाहिए। लेकिन Maldives ने एक तरीके से कह सकते हैं कि ये जो चीज़ थी अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार ली उन्होंने। और मैं बहुत चीज़ <laughs> बोलना नहीं चाह रहा हूँ, खैर Maldives ने जो इसके Maldives के मिनिस्टर्स हैं, इन्होंने प्रधानमंत्री Modi जी के खिलाफ बहुत सारे ट्वीट करने स्टार्ट कर दिए। कईयों ने Modi Modi जी को जोकर तक कह दिया था। फिर काफ़ी सारी प्रतिक्रिया भारत की तरफ से भी गई थी। लोगों ने अपनी फ्लाइट कैंसिल कर दी थी, अपने होटल बुक जो कर रखे थे वो कैंसिल कर दिए थे, अपने टूरिस्ट प्लान जो जो भी अपने प्लान बना रखे थे घूमने के वो सारे उन्होंने कैंसिल कर दिए थे। काफ़ी चीज़ें हमें देखने को मिली। तो आज हम अपनी इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं, देखिए टूरिज्म के ऊपर बात हो रही है तो ऑब्वियसली हम देखेंगे कि क्या Lakshadweep Maldives को चुनौती दे सकता है पर्यटन के मामले में, और Maldives की कितनी बड़ी पकड़ है टूरिज्म पे, इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से मतलब उस टेलीग्राम के लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपन हो जाएगा या फिर टेलीग्राम ओपन हो जाएगा, तो वहां पर आप लोगों की इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आगे बढ़ने से पहले कि भाई मैं आपको कुछ फैक्ट दिखाऊं, तो वहां पर जाने से पहले आप यहाँ पर लोकेशन देख लीजिए कि Maldives कहाँ पड़ता है, Lakshadweep कहाँ पड़ता है, यहाँ पर मेन मेन आइलैंड क्या क्या है, क्योंकि कुछ चीज़ों के नाम जो है मैं आने वाले इस वीडियो में लेने वाला हूँ। तो आप लोगों के सामने वो अगर वो इमेज दिखाई गई होगी कि भाई हाँ मैं इस पर्टिकुलर जगह की बात कर रहा हूँ, तो वो आपको बहुत अच्छे से याद होगा, आप बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगे उस चीज़ को। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये देखिए, ये रहा हमारा प्यारा भारत, और यहाँ आप देखेंगे ना बॉक्स, ये इस बॉक्स में जो लाल लाल बिंदी सी जो आपको दिख रही है, इसको यहाँ पर जूम करके दिखाया गया है। ये है आपके सामने Lakshadweep. तो यहाँ पर मेन मेन जो आइलैंड है, देखिए एक तो मिनिकॉय आइलैंड है, एक अगाती हो गया, और एक ये जो आइलैंड आप देख रहे हैं ना, ये वाला आइलैंड, यहाँ पर गए थे प्रधानमंत्री Modi जी। इसको मैं एक बार जूम कर देता हूँ, आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। एक मिनट, ये रहा जूम, ओके। तो ये आपके सामने ये आइलैंड हो गया। काफ़ी सारे आइलैंड हैं यहाँ पर जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। धीरे धीरे उनके नाम मैं लेता रहूँगा और आप लोगों को बताता रहूँगा कि वहाँ पर टूरिज्म भी प्रमोट किया जा सकता है। और एक और इमेज मैंने यहाँ पर आपके सामने लगाई है, कैसे होगा ये, हाँ हो गया क्या, चलिए ये रहा आपके सामने, ये एक Lakshadweep का एक और मैंने इमेज यहाँ पर लगाई है। ये अरेबियन सी हो गया, यहाँ पर मिनिकोई हो गया, काल्पिनी हो गया, कवरत्ती हो गया, तो ये हो गया आपके सामने। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे कोझिकोडे हो गया, यहाँ Kochi हो गया। तो इसी के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस की बात की जाएगी कि, कि यहाँ से कितनी दूरी पर है, इन चीज़ों को भी मैं डिस्कस करूँगा।
अब बात करते हैं Maldives कहाँ पड़ता है, तो ये है आपके सामने ऊपर, ये देखिए, ये दिखेंगे ना, ये है आपके सामने Lakshadweep और जस्ट इसके सामने है आपके सामने Maldives, माले जिसकी राजधानी है। देखिए दोनों जो हैं आइल, दोनों जो मतलब कि Lakshadweep और Maldives दोनों जो हैं आइलैंड का एक समूह है, ठीक है, आइलैंड द्वीप समूह जिनको हम कहेंगे, जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, खुद एक द्वीप है, इनके छोटे-छोटे द्वीप हैं जो खुद चारों तरफ से पानी से घिरकर एक देश बना रहे हैं, ये Maldives बना है। यहाँ पर ये एक Union Territory बना रहे हैं। भारत की सबसे छोटी Union Territory कौन सी है, वो Lakshadweep ही है, ठीक है। इसकी पोजीशन आपने देखा, ये Sri Lanka और ये हो गया हमारे भारत, दक्षिण पश्चिम की तरफ ये पड़ता है हमारे भारत की तरफ से अगर हम बात करें तो। अब यहाँ पर देख लीजिए, ये रहा Maldives, ठीक है, ये Lakshadweep यहाँ पर रहा हमारे सामने। इनकी पोजीशन आप देखेंगे बिल्कुल आमने सामने ही है, ऐसा नहीं है कि कोई ज़्यादा दूर है। ये सब चीज़ें हो गई आपके सामने, क्लियर हुआ। यहाँ पर आपके सामने एक और दिखाया गया है, देखिए 227 किलोमीटर Kochi से बात हो रही है, कितनी दूरी पर है ये Kochi से, ठीक है, 432 किलोमीटर, चार सौ उनसठ किलोमीटर, 404 किलोमीटर, 300, ये, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है आपके सामने आइलैंड के नाम लिए गए। तो ये रहा माल, ये रहा Lakshadweep, ये रहा Maldives. तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो ये मैप दिखाया गया इससे पोजीशन तो क्लियर हो गई होगी कि Maldives कहाँ पड़ रहा है और Lakshadweep कहाँ पड़ रहा है, Modi जी कहाँ गए थे वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। और अब आ जाते हैं, देखिए प्रधानमंत्री Modi जी जो गए थे Lakshadweep, वहां पर उन्होंने कहा कि यहाँ पर टूरिस्ट को या पर्यटकों को आना चाहिए, यहाँ पर आने का आह्वान उन्होंने किया था। और जैसे ही उन्होंने ये बात बोली थी तो उनके ऊपर एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अटैक जो है वो स्टार्ट कर दिया था Maldives की जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनकी तरफ से। बहुत एक अलग ही तरीके का हमें रवैया देखने को मिला था। बहुतों ने भारत की संस्कृति का मजाक उड़ाना स्टार्ट कर दिया था Maldives के जो थे उन्होंने, जो मिनिस्टर थे उन्होंने। ऑब्वियसली इस चीज़ को लेकर भारतीयों ने भी काफ़ी ज़्यादा एक बहुत तकड़ी प्रतिक्रिया दी थी, तीखी प्रतिक्रिया दी थी, जिसके अंदर उन्होंने वहाँ पर अपनी जो यात्रा थी उसको कैंसिल कर दिया था, फ्लाइट कैंसिल कर दी थी, होटल बुकिंग थी वो कैंसिल कर दिए थे। काफ़ी चीज़ें हमें देखने को मिली थी। social media पे एक तरीके से वॉर स्टार्ट हो गया था। Maldives जो है वो एक तरीके से द्वीप समूह है। द्वीप समूह आप समझ रहे हो ना कि जिनके जो आइलैंड है वो खुद चारों तरफ से पानी से घिरे हुए हैं। हो गया यहाँ पर 1190 कोरल आइलैंड का एक बना हुआ एक द्वीप समूह है जिसके अंदर 60 और atolls हैं, अलग-अलग तरीके के आप समझ सकते हैं। स्प्रॉल्स मतलब कि अलग-अलग ये जगह पे फैले हुए हैं नॉर्थ सेंट्रल Indian Ocean के अंदर। Kerala और Sri Lanka के ये साउथ वेस्ट में पड़ते हैं। माले इसकी capital है, 600 किलोमीटर दूर है ये Thiruvananthapuram से। ये होगी आपके सामने इसकी पोजीशन। Lakshadweep की अगर बात करूं तो इसको Sanskrit और माले Malayalam भाषा का में अगर इसका अनुवाद किया जाए तो इसका मतलब होता है सौ हजार द्वीप। ये देखिए, ये आपके सामने 1190 कोरल आइलैंड है, कोरल जो बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं आपके अंदर, पानी के अंदर देखा होगा तो रंग बिरंगे अलग अलग कलरफुल जो है वो एक तरीके से पौधे समझ लीजिए, पौधे तो कहना गलत होगा एक तरीके से, वैसे आपको समझाने के बोल रहा हूँ कि वहाँ पर जो है रंग बिरंगे कलर के आपको पौधे देखने को मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा सुंदरता आपको, मतलब आप जब भी जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा सुंदरता महसूस होगी वहाँ पर, कितना ज़्यादा सुंदर है। इसलिए तो ज़्यादातर Maldives में इसलिए जाते हैं क्योंकि एक ज़्यादातर कोरल ही कोरल है वहाँ पर। और यहाँ पर भी हैं, ऐसा नहीं कि Sri Lanka में नहीं, और Sri Lanka क्या Lakshadweep में नहीं है, Lakshadweep में भी है, लेकिन वहाँ पर थोड़ी कम वैरायटी आपको देखने को मिलती है ऑब्वियसली, क्योंकि ये बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर का एक एरिया है Lakshadweep, भारत का सबसे छोटा एक Union Territory है। भारत के रिस्पेक्ट में हम बात करें Kochi से कितनी दूर है Maldives, कहेंगे ये पड़ता है हमारे सामने दो सौ उनतीस चार सौ उनचास किलोमीटर पड़ता है। जो इसके आइलैंड है मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो सौ उनतीस से लेकर मिनिमम से मिनिमम दो सौ उनतीस और मैक्सिमम चार सौ उनचास तक। और ये Maldives के कहाँ पर पड़ता है Lakshadweep, Maldives के आपने देखा होगा, Maldives के ये नॉर्थ में पड़ता है, नॉर्थ, अरे ये चल रहा है ना, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट और ये साउथ, ठीक है। तो ये Maldives के नॉर्थ में पड़ता है, क्लियर हो गया। भारत के रिस्पेक्ट में भी आप देख सकते हैं ये Lakshadweep कहाँ पड़ता है, और भारत के रिस्पेक्ट में भी देख सकते हैं Maldives कहाँ पर पड़ता है। तो ये हो गया आपके सामने छोटी सी डिटेल कि Lakshadweep और Maldives ये कहाँ पर आते हैं। अब बात कर लेते हैं टूरिज्म के ऊपर। तो वर्तमान में कितने टूरिस्ट जो हैं वो Lakshadweep गए हैं, तो ये इस चीज़ को देखते हैं। देखिए जो हमारे देश में टूरिस्ट मिनिस्ट्री है, टूरिस्ट मिनिस्ट्री है, तो अभी तक कोई ऑफिशियल मतलब कि इतना हाल ही फिलहाल का कोई अपडेटेड डेटा तो नहीं है हमारे पास, लेकिन 2019 का एक डेटा है हमारे पास, टूरिज्म स्टैटिस्टिक्स है 2019 में, जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने खुद ये पब्लिश किया था। उसमें अगर उसके अकॉर्डिंग हम अपनी मतलब कि एनालिसिस करें कि कितने जो लोग हैं वो Lakshadweep में घूमने गए, तो बहुत ज़्यादा हमें एक ऐसा देखने को मिलता है यार ये तो बहुत ज़ीरो ही है, ऐसा कुछ ज़्यादा टूरिस्ट गए नहीं हैं। अभी इसके बारे में बात करें तो देखिए 2018 में 10,435, पूरे 2018 की बात कर रहा हूँ तो 10,435 घरेलू यानी डोमेस्टिक टूरिस्ट जो है वो Lakshadweep गए थे। और फॉरेनर की अगर बात करूँ तो 1313 ही जो है वो Lakshadweep गए थे घूमने। ये 2018 की बात है। 2017 में अगर मैं बात करूं तो 6620 जो टूरिस्ट जो डोमेस्टिक हैं, मतलब भारत के ही लोग हैं जो Lakshadweep घूमने गए थे, और जो फॉरेनर थे वो 1027 थे। ये संख्या रही है हमारे सामने। और इससे पहले अगर हम बात करें योजना और संख्या की निदेश-, निदेशालय में Lakshadweep के एक प्रकाशन बेसिक स्टैटिस्टिक्स 2014 में कहा गया कि 2013-14 में 5277 भारतीय और तीन सौ अट्ठानवे विदेशी जो हैं वो Lakshadweep गए थे। ये तेरह चौदह की बात है और 2014-15 में बात करें तो 7,315 और चार सौ सैंतीस विदेशी जो है वो पर्यटक आए हैं। तो ये एक बहुत कम आंकड़ा है। अभी अगर आप देखेंगे Maldives का क्या हाल है, तो Maldives का आप देखेंगे तो वहां पर तो प्रतिदिन 6000 जा रहे हैं, प्रतिदिन 6000 जा रहे हैं। तो आप सोचिए वहाँ कितना ही ज़्यादा टूरिज्म है और वो कैसा है अभी इसको भी हम जानेंगे। तो Maldives जो है वहाँ पर अगर हम तुलना करें Maldives की पर्यटनों जो पर्यटक हैं Lakshadweep के पर्यटन से, तो देखिए Maldives पर्यटन मंत्रालय की एक वेबसाइट में आंकड़ों से पता चलता है कि 2024 में 17 जनवरी तक, यानी 17 दिन ही हुए हैं जनवरी के, 17 जनवरी तक एक लाख एक हजार छह सौ छब्बीस पर्यटक जो है वो देश में आए थे। और इसका एवरेज अगर मैं निकाल लूं हर दिन का तो 6000 टूरिस्ट बनते हैं, ठीक है, ऑन एन एवरेज। 2023 में 17 जनवरी तक अगर हम बात करें, यानी ठीक इसके पिछले साल तक, तो बानवे हजार आठ सौ अड़तालीस आए थे। उसके पिछले साल अगर हम बात करें 17 जनवरी 2022 तक, तो छिहत्तर हजार एक सौ पचपन लोग आए थे। तो इससे पता चलता है कि बहुत ज़्यादा एक, अब देखिए 17 दिन के अंदर ही लगभग 1 लाख लोग आ गए। और वहाँ पर हमारे देश में Lakshadweep के अंदर पूरे साल में 10,000 लोग भारतीय ही जा पा रहे हैं, 1313 लोग विदेशी ही जा पा रहे हैं। यहाँ पर तो आप देखिए कि भारतीयों का कितना बड़ा योगदान आपको देखने को मिलेगा। और आंकड़ों से पता चलता है कि 2023-23 के अंदर पूरे साल में Lakshadweep में कितने लोग गए थे, तो 1.87 मिलियन, लगभग लगभग 19 लाख लोग जो है वहां पर घूमने गए थे। 19 लाख लोग वहां गए। मतलब कि देखिए कितनी ज़्यादा संख्या के अंदर यहाँ पर टूरिस्ट जा रहे हैं। अब क्यों जा रहे हैं उसके पीछे भी रीज़न है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। 2022 में ये संख्या कितनी थी, 1.67 मिलियन, लगभग लगभग 17 लाख के लोग जो हैं वो यहाँ पर गए थे। 1 मिलियन यानी कि 10 लाख लोग होते हैं, ठीक है। तो आप इसको देखेंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे 1.67 लाख यानी 16,70,000 के आसपास ये संख्या आपके सामने निकल कर आती है। Maldives सरकार के आंकड़ों से पता चलता है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद भारत के जो पर्यटन है या जो पर्यटक है, जो टूरिस्ट हैं, उनका बहुत बड़ा एक शेयर रहा है। मतलब कि देखिए अगर 100% यहाँ पर Maldives में घूमने लोग आ रहे हैं, ठीक है, 100% उनकी संख्या है, उस 100% में से भारत के कितने लोगों की संख्या है 2023 के अंदर अगर हम बात करें, 2023 के अंदर बात करें तो वो 11.2% है। 2023 में 2 लाख से भी अधिक भारतीय जो है वो Maldives गए थे 2023 के अंदर हम बात करें। 2022 में ये संख्या 14.4% थी, 2021 में ये संख्या 22.1% थी, 2020 में ये संख्या 11.3% थी। आप देखेंगे कितना बड़ा मेजर रोल प्ले कर रहे हैं भारतीय इनकी जीडीपी के अंदर, इनकी बाहर की कमाई के अंदर, मतलब कि फॉरेन फॉरेन जो पैसा जो है वो इनकी मतलब कि इनके घर में जा रहा है, इनके अंदर कितना बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं भारतीय। फिर भी जिस तरीके का इनका बिहेवियर रहा है भारतीयों के प्रति या भारत सरकार के प्रति, जिस तरीके के इन्होंने हमारी कल्चर का मजाक उड़ाते हुए इन्होंने मतलब कि ट्वीट किए थे, उनकी फ़ोटो शेयर की थी, प्रधानमंत्री Modi जी का इन्होंने मजाक उड़ाया था, ये काफ़ी शर्म की बात है। अब बात कर लेते हैं कि मालदीव जो है वो इतना आकर्षक क्यों है, क्यों लोग वहाँ पर इतना जा रहे हैं। तो एक देखिए, मालदीव ने काफ़ी टाइम से अपने टूरिज्म के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया है। ऐसा नहीं है कि रातों रात ये खड़ा हो गया, काफ़ी टाइम से ये लोग मेहनत कर रहे हैं। इन्होंने अपनी टूरिज्म पॉलिसी को अपनाया 1996 से लेकर 2005 एक इन्होंने एक मास्टर प्लान अपनाया था, ठीक है। ये मास्टर प्लान तो इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में ही अपनाया था, लेकिन इससे पहले भी जो लोग ये काम कर रहे थे अपने टूरिज्म के ऊपर। उन्नीस सौ बहत्तर में दो द्वीप, दो आइलैंड थे, मतलब कि जहां पर साठ पर्यटक बिस्तर यानी कि टूरिस्ट बेड थे, दो ही द्वीपों के ऊपर, दो ही आइलैंड के ऊपर, वहां से ये विकास शुरू होता है। उन्नीस सौ अस्सी में, ध्यान रखना, उन्नीस सौ बहत्तर में कितनी संख्या थी, सिर्फ साठ, जो मतलब टूरिस्ट आएंगे वहां पे साठ लोगों के लिए यहाँ पर प्रबंध है। अभी फिलहाल कितना है ये आप देखिएगा, कितना आपको सामने निकल कर आता है। सरकारी आंकड़े जो है इन्होंने जो पेश किए हैं उन्नीस सौ बहत्तर से शुरू होते हैं। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में ये देश जो है वो सबसे महत्वपूर्ण एक आर्थिक गतिविधि से गुजर रहा था उन्नीस सौ अस्सी तक। फिर उन्होंने बहुत सारे प्लान अपने देश के अंदर लेकर आए। इन्होंने एक तरीके से देखिए, अभी इन्होंने यहाँ पर लिखा होगा, हाँ, मालदीव के एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन सीधे तौर पर सकल घरेलू उत्पाद का तीस प्रतिशत योगदान देता है, यानी जीडीपी का कितना आता है, तीस प्रतिशत। और इनकी विदेशी मुद्रा आय में कितना परसेंट हिस्सा रखते हैं ये पर्यटक, साठ प्रतिशत। देखिए कितना बड़ा, एक तरीके से कोई इनके पास और कुछ चीज़ नहीं है, लेकिन ये अपने पास क्या बुलाएंगे, लोगों को बुलाएंगे। अपने देश को कैसे चलाना है भाई, पर्यटन से, ऑब्वियसली टूरिज्म से इनका देश चलेगा। तो इससे ये चीज़ समझ आती है कि दो हज़ार उन्नीस में इनकी कैसे लुटिया डूबी होगी, इससे समझ लीजिए। लेकिन लूट डूबी नहीं, अभी इन्होंने वापस अपने आप को खड़ा किया। और इस देश के अंदर चालीस से अधिक सेवाएं प्रदान कर रहे हैं पूरे देश के जो एयरक्राफ्ट हैं उनके द्वारा। भारत से जैसे एयर इंडिया, विस्तारा, इंडिगो, दुनिया भर के चालीस वाहक सेवा प्रदान करते हैं। यहाँ पर मुंबई, बेंगलुरु, Kochi से यहाँ पर माले की तरफ उड़ान भरते हैं। मालदीव अपने प्रमुख जो एक तरीके से जहाँ पर सबसे ज़्यादा टूरिज्म आ रहा है उनके लिए काफ़ी चीज़ें वो लेकर भी आते हैं। अभी हाल ही में इन्होंने वीज़ा फ्री, मतलब कि आप आइए, आपको कोई ज़रूरत नहीं है वीज़ा की, सीधे आ जाइए, आपके पास पासपोर्ट और टिकट बुक करिए और आ जाइए हमारे देश में। तो इन्होंने ये पॉलिसी लॉन्च कर रखी है जिसके अंदर भारत भी शामिल किया गया है, क्योंकि ऑब्वियसली भारत का इतना बड़ा हिस्सा तो है ही इनके अंदर जो लोग यहाँ पर जाते हैं। रूस भी है, चीन भी है, कजाकिस्तान भी है, इनके लिए इन्होंने क्या कर रखा है, वीज़ा फ्री। अभी हाल ही में जो जो गवर्नमेंट है मालदीव की, जो प्रेसिडेंट है वो चीन भी गए थे, या उन्होंने आह्वान भी किया था, देखिए आप अपने चीनी लोगों को <laughs> भेज दीजिए हमारे देश में, ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट जो है वो हमारे देश में भेजिए ताकि इनकी रोजी रोटी चल पाए। ये बात इन्होंने बोली थी। मालदीव पर्यटन, पर्यटन मंत्रालय के अनुसार सत्रह जनवरी तक, सत्रह जनवरी तक 180 रिजोर्ट, 15 होटल, 811 गेस्ट हाउस, 140 सफारी जहाज, जो कुल बासठ हजार से अधिक, देखिए यहाँ पर कितना था 1972 में 60, अब कितना हो गया बासठ हजार से अधिक बिस्तरों की पेशकश करते हैं। कितना ज़्यादा इन्होंने अपने टूरिज्म प्लान के इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया, आज ये बासठ हज़ार पर पहुंचा, पहुंच चुके हैं। अक्सर पूरे द्वीप पर एक रिजोर्ट भी होता है, इतना, इतने सारे द्वीप हैं यहाँ पर, तो कुछ जो आइलैंड हैं उनको एक, एक तरीके से क्या किया गया है, कोई बहुत ज़्यादा अमीर लोग हैं, आपको बहुत ज़्यादा प्राइवेसी चाहिए, आपको बहुत ज़्यादा हॉस्पिटैलिटी चाहिए, तो आप काम करिए एक आइलैंड पे चले जाइए, वहाँ पे एक ही रिजॉर्ट मिलेगा, आप आराम से घूमिए वहाँ पर। तो इतनी भी ये चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। और ये एक तरीके से समझिए काफ़ी सालों से कई जो रिजॉर्ट हैं वो बहुत ज़्यादा रेपुटेशन रखते हैं हायर हॉस्पिटैलिटी के लिए। इतनी ज़्यादा वो हॉस्पिटैलिटी करते हैं, इतना आदर सम्मान, इतना अच्छे तरीके से आओ भगत करते हैं कि लोग उनकी तारीफ़ करते हैं। ये चीज़ें उनकी बोली गई हैं यहाँ पर। अब मालदीव और Lakshadweep के बीच इतनी बड़ी खाई क्यों है भाई? आप, आप देखेंगे दस हज़ार लोग ही जा रहे हैं पूरे साल के अंदर, यहाँ पूरे साल के अंदर उन्नीस उन्नीस लाख लोग चले जा रहे हैं, तो इतना क्यों गैप है? तो देखिए Lakshadweep का एक तो जो आपके सामने मेजर रीज़न आएगा वो केवल ये कि इसका क्षेत्रफल बहुत छोटा है, दस द्वीप ही यहाँ पर बसे हुए हैं, पर्यटन का दायरा काफ़ी ज़्यादा सीमित है। हालांकि पर्यावरण क्षति और स्थानीय आजीविकों के विनाश की चिंता के कारण भारत ने कभी भी यहाँ पर पर्यटन क्षमता यानी कितनी कैपेसिटी है वहाँ पर उस पर इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं कि यहाँ पर फ्रेजाइल इकोलॉजी है भाई, वहाँ पर नुकसान हो जाएगा अगर हमने वहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी, तो उस चीज़ को लेकर हमने कभी इतना टूरिज्म को लेकर Lakshadweep के अंदर इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं। क्या कभी नहीं किया? हाँ किया था, लेकिन उसका विरोध भी हुआ। किस कारण हुआ अभी उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। वहाँ पर हैं पीपी मोहम्मद फैजल, जिन्होंने 2014 से लोकसभा में Lakshadweep का रिप्रेजेंटेशन किया है। उन्होंने कहा कि द्वीपों के पास बड़ी संख्या में पर्यटकों को मेजबानी करने की क्षमता और संसाधन यानी उनके अंदर कैपेसिटी और रिसोर्सेज तो है ही नहीं, और हाल ही में जो मशहूर हस्तियों द्वारा Lakshadweep जाने को प्रमोट किया गया है वो एक तरीके से गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आप इतने सारे लोग उसमें भेज देंगे Lakshadweep के अंदर, लेकिन Lakshadweep में ठहरने के लिए जगह नहीं है, वहाँ पर आपके पास रिसोर्सेज ही नहीं है, उतनी कैपेसिटी ही नहीं है, तो इनकी आवाभगत कैसे हो पाएगी? आवभगत नहीं हो पाएगी तो एक तरीके से नेगेटिव इम्पैक्ट चला जाएगा। तो ये बात उन्होंने बोली। उन्होंने द इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि गंभीर पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि फ्रेजाइल इकोलॉजी है, पर्यावरण को नुकसान हो सकता है, जिससे क्या है हम पर्यटकों की भारी संख्या को स्वीकार करने की स्थिति में नहीं है।
ऑब्वियसली क्योंकि 32 स्क्वायर किलोमीटर का ही एरिया है इनके पास, और ये जो है एक तरीके से आइलैंड के अंदर ही बसे हुए हैं, अलग-अलग आइलैंड के अंदर काफ़ी छोटे आइलैंड है, जहाँ पर आप देखेंगे सिर्फ 64 कॉटेज, जहाँ पर 200 कॉटेज इतनी ही क्षमता है, यानी 200 कॉटेज ही बसाए जा सकते हैं, इतनी ही क्षमता है। तो इन चीज़ों को देखते हुए इन्होंने कहा है कि हम एक्सेप्ट करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि देश हमारे जो Lakshadweep है, Union Territory है, वहाँ पर लोग आएँ। ऑब्वियसली लोग आएंगे, एक तरीके से टूरिज्म बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा तो लोगों को रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो वो वहाँ पर एक तरीके से बेरोजगारी से मुक्त हो पाएंगे। तो ये सब हर कोई चाहता है कि हर कोई बेरोजगार से निकलकर रोजगार के अंदर आए, तो ये सब चाहते हैं। लेकिन चाहने से वहाँ पर जो चीज़ें हैं वो तो नहीं बदल पा रही ना, उनको पहले तो बदलना होगा। बदलना क्या होगा? एक तो यहाँ पर आप लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट करनी होगी। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने के लिए जो चीज़ें नुकसान हो रही हैं, जैसे पर्यटन का नुकसान हो रहा है, उन चीज़ों को देखना होगा, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। खैर इसके अलावा और क्या-क्या दिक्कत हो रही है, मई 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने जो ये आइलैंड पर जो पर्यावरण और विकास संबंधी चुनौतियों को देखने के लिए एक रिटायर्ड जस्टिस हैं आर वी रविंद्रन, उनके तहत एक पैनल नियुक्त किया था और समिति ने सिफारिश की कि सभी बुनियादी, इस पैनल ने यानी बात करी, बताया कि आप लोग जो भी विकास, जो भी डेवलपमेंट चाहते हैं वो एक इंटीग्रेटेड प्लान के अंदर ही आप कर सकते हैं। यानी कि आप एक काम करिए, आपने कोई प्लान लेके आए, आप उसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो आप वो प्लान जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, तो वहाँ के जो निर्वाचित स्थानीय जो सेल्फ गवर्नमेंट जो लोग हैं उनको आप जाके परामर्श उनसे लीजिए और फिर उनको लागू करिए। रिपोर्ट में ये बात भी बोली गई, जो आइलैंड है उनकी स्थिति कैसी है, बहुत ज़्यादा नाजुक है। कोरल, लेगून, अन्य जो पारिस्थितिकी तंत्र है उनकी, उनको रिजर्व करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, उन पर ध्यान देना चाहिए। प्रत्येक द्वीप की वहन क्षमता निर्धारित की गई है। बंगाराम, जहां पर प्रधानमंत्री Modi जी गए, जिस निर्जन द्वीप पर प्रधानमंत्री Modi जी ने दौरा किया, उसमें कोटा इनकी कितने कोटेज हो सकते हैं? 200, 200 ही वहन क्षमता है, लेकिन इतने कार्य नहीं कर रहे हैं अभी। 200 बिछाए जा सकते हैं लेकिन इतने कार्य नहीं कर रहे। कर कितने रहे हैं? 64 ही कर रहे हैं। ठीक है। फैजल ने कहा कि जो लोग पीढ़ियों से द्वीपों पर रह रहे हैं वो प्रशासन के इस तरीके के व्यवहार से खुश नहीं है, वो विरोध कर रहे हैं। क्यों विरोध कर रहे हैं? वो क्यों इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं? वो इसलिए विरोध कर रहे हैं कि सरकार जिस तरीके से पेश आ रही है वो ऐसा लग रहा है कि सर, जो ज़मीन है वो सरकार की हो। <laughs> वैसे ज़मीन तो सरकार की ही है सारी, सब सरकार चाहे ले सकती है, ऐसा नहीं है कि आप कहें कि आपका कोई घर कल को सरकार को ज़रूरत पड़ेगी तो वो घर आपसे ले सकती है। हाँ, वो अलग बात है कि आप लोगों को वो मुआवजा दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा बोलना कि जैसे कि ज़मीन सरकार की, भाई साहब चीज़ें सरकार की ही है। प्रशासक प्रफुल्ल पटेल को अपनी विकास पहलों के लिए विरोध का सामना करना पड़ा था।
एक प्रफुल्ल पटेल थे, वहाँ पर उन्होंने अपना एक डेवलपमेंट प्रोग्राम चला रहे थे, लेकिन लोगों ने उस चीज़ का विरोध किया और स्थानीय समूह ने हाई कोर्ट के अंदर जाकर इस चीज़ को रोक लगाने में उनको सक्सेस मिली थी। फैजल ने कहा अगर आप द्वीपों को विकसित करना चाहते हैं तो ज़्यादा ज़मीन तो उपलब्ध है ही नहीं, आप कैसे कर पाएंगे, ये बात बोली यहाँ पर। वर्तमान में द्वीपों पर कौन सा पर्यटक बुनियादी ढांचा उपलब्ध है, मतलब कि आज की डेट में Lakshadweep में कौन से जो आप जा सकते हैं वहाँ पर, या फिर कौन सा कार्यरत है, कितनी ज़्यादा कैपेसिटी के कारण वहाँ पर आप लोग सही से जा सकते हैं। तो इस चीज़ को समझिए कितनी जहाज़ जाती हैं। देखिए चालीस जो एयरक्राफ्ट है वो मतलब कि आप देखते हैं कि एयरप्लेन जो है वो जाते हैं Maldives चालीस देशों से, चालीस देशों से, चालीस नहीं चालीस देशों से, मतलब कि चालीस जाते हैं अलग अलग देशों से पूरी दुनिया में। बाहर से भी काफ़ी जाते हैं, मुंबई से जाते हैं, बेंगलुरु से जाते हैं और अलग अलग जगह से भी जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, अब भारत से जाने के लिए अगाती के अंदर जो जो बनाया गया है एयरप्लेन, क्या कहते हैं उसको, दिमाग से निकल गया मेरे, जो भी है जहाँ पर एयरप्लेन खड़ी होती हैं, एयरपोर्ट <laughs> मैं मेरे दिमाग से वो भी निकल गया। तो एयरपोर्ट जो बनाया गया वो अगाती के अंदर है। तो ये कहाँ से जाता है, ये Kochi से जाता है। तो Kochi से जाता है तो Kochi से जो अगाती जाता है तो इसकी जो संख्या है वो बहत्तर लोगों को ही ले जा सकता है, यानी बहत्तर लोगों की एक सीट ही वाला एक छोटा सा एयरप्लेन जो है वो वहाँ पर एक दिन के अंदर एक ही उड़ान भरता है। तो एक तो ये हो गया। दूसरी ये Lakshadweep, Lakshadweep और क्या कहें कि Kochi के बीच में, Kochi के बीच में अब ऑब्वियसली पानी है, पानी के बीच में पानी वाली जहाज़ भी चलती होंगी, वो फेरी वो फेरी वाली चलती होंगी, तो वो कितनी चलती हैं, तो सात हैं, लेकिन सात के अंदर क्या है, सात चलती हैं लेकिन सात के अंदर सिर्फ पांच ही कार्यरत हैं और इन पांच जो है वो डेली भी नहीं चलती हैं, डेली नहीं चलती हैं। जहाँ पर अगर ये पांचों एक साथ चलें तो इक्कीस सौ लोगों को एक साथ ले जा सकते हैं, लेकिन ये पांच डेली नहीं चलती हैं तो इनकी संख्या घट कर कितनी चली जाती है, पंद्रह सौ से उन्नीस सौ तक ही जा सकते हैं। तो ये हो गया हमारे। अब पंद्रह सौ से उन्नीस सौ का ध्यान रखना है, ये बहत्तर लोग जो हैं वो हवाई जहाज़ वाले भी हैं, इसके अंदर टूरिस्ट भी शामिल हैं, इसके अंदर जो वहाँ के रहने वाले लोग वो भी शामिल हैं। ये पंद्रह सौ से उन्नीस सौ लोग वो भी हैं जो वहाँ पर रह रहे हैं, इसके अंदर वो भी हैं जो वहाँ पर घूमने भी जा रहे हैं। ये संख्या होगी हमारे सामने। तो वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो ये हमेशा विरोध करते हैं कि ये जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा कम है, मतलब कि आपको और ज़्यादा चीज़ें हमारे यहाँ पर चलानी चाहिए, ये हमारे लिए ही पर्याप्त नहीं हो रही हैं, ये अपर्याप्त हैं, ये वहाँ के लोग रहने वाले जो लोग हैं वो ये बात बोल रहे हैं। देखिए ये चीज़ें हो गई हमारे सामने। कावरत्ती के अंदर चौदह कॉटेज हो सकते हैं। अभी फ़िलहाल नवीनीकरण चल रहा है क्योंकि देखिए पेंडेमिक के दौरान जो है मिनिकोय कावरत्ती हो गए, यहाँ पर पेंडिंग पेंडेमिक के दौरान, महामारी के दौरान काफ़ी सारे जो कॉटेज थे अनयूजफुल थे, मिस उनका यूज़ नहीं हो पा रहा था, तो वो टूट गए, ख़राब हो गए। तो अब उनकी मरम्मत करनी अभी बाकी है, नवीनीकरण अभी तक हुआ नहीं लेकिन हो रहा है, ठीक है, ये सब चीज़ें। दूसरी बात ये बोली, एक तो ये आपके सामने आने जाने की व्यवस्था जो है वो काफ़ी ज़्यादा चरमराई सी है, चौदह से अठारह घंटे लग जाते हैं आपको जाने के अंदर।
एक और चीज़ जो यहाँ पर बोली गई है, द्वीपों में जो प्रवेश है, आइलैंड के अंदर प्रवेश है, वो प्रतिबंधित है, वो रेस्ट्रिक्टेड है। आप अगर Lakshadweep जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको जाने से पहले वहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ से परमिट लेना पड़ता है, परमिशन लेनी पड़ती है, उसकी आवश्यकता होती है और वो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से जटिल माना गया है। क्लियर। प्रॉपर्टी डेवलपर है और वहाँ के रेजिडेंट, मतलब कि रेजिडेंट रह, वहाँ के रहने वाले जो है फरीद खान, उन्होंने कहा कि फरवरी 2020 में Lakshadweep पर्यटन नीति प्रकाशित हुई थी, लेकिन ये प्रकाशित होने के बाद भी वहाँ पर कोई ज़्यादा तेज़ी से काम हुआ नहीं। पर्यटन विकास में निजी यानी प्राइवेट, पब्लिक और पीपीपी मॉडल की अनुमति दी गई, मतलब कि आप प्राइवेट लोग भी आ सकते हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी मतलब कि पब्लिक मतलब कि सरकारी संस्था, प्राइवेट संस्था, ये सारे मिलकर वहाँ पर काम कर सकते हैं। प्राइवेट लोगों को आने के लिए भी अनुमति दी गई, लेकिन वहाँ के जो स्थानीय उद्यम हैं उन्होंने अपने जो है एप्लीकेशन वहाँ पर दिए कि भाई हम यहाँ पर आ, कुछ चीज़ें करना चाहते हैं, लेकिन उनकी एप्लीकेशन अभी तक मंजूर नहीं हुई है। अगति करवती में जो पर्यटक घर और रिजॉर्ट के लिए ग्यारह आवेदन यानी ग्यारह एप्लीकेशन आई थी, लेकिन कोई भी किसी को अभी तक मंजूरी नहीं मिली, क्योंकि इनके जो दस्तावेज हैं, जो डॉक्यूमेंटेशन है, वो काफ़ी ज़्यादा जटिल है, कॉम्प्लेक्स है। तो एक तो ये हो गया हमारे सामने। हालांकि फैजल और ये जो फरीद खान है वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है। उन्होंने कहा कि देखिए अब प्रधानमंत्री Modi जी खुद रुचि ले रहे हैं, लोगों को बोल रहे हैं आने के लिए, तो एक हमें लग रहा है कि आने वाले टाइम में काफ़ी सारे जो चीज़ें हैं वो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो शायद सुधार हो सकता है। शायद ये जो एप्लीकेशन है जो इतनी ज़्यादा दी जा रही हैं, शायद आने वाले टाइम में इनको मंजूरी मिल जाए। जो ये डॉक्यूमेंटेशन इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है इसको सिंपल कर दिया जाए। फैजल कहते हैं कि हम उच्च स्तरीय पर्यटन चाहते हैं लेकिन कम मात्रा में, क्योंकि यहाँ का इकोलॉजी सिस्टम जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, फ्रिजाइल है, उसको बहुत जल्दी नुकसान हो जाता है। ये था आज की टॉपिक, मतलब कि उम्मीद उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Lakshadweep के अंदर अभी हाल ही में क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, कैसी स्थिति है, कितने लोग जा सकते हैं, वहाँ पर कितने लोग जाते भी हैं, और वहाँ पर लोगों को मतलब कि उनकी सम्मान या फिर कहें कि उनके आवाभगत करने के लिए पर्याप्त रिसोर्स हैं भी या नहीं, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को इस वीडियो में समझाने की पूरी पूरी कोशिश की है। उम्मीद आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगर समझ नहीं आई है तो ऑब्वियसली कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, अपने विचार वहाँ पे रख सकते हैं। और समझ में आ गई है तो मुझे कैसे बताएंगे, ऑब्वियसली लाइक करके वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके, और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो भाई चैनल को शेयर भी कर सकते हो, वीडियो को भी शेयर कर सकते हो। तो पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for.